नमस्कार आप देख रहें एटियन लाइव और मैं हूँ आपके साथ चंदन जिस तरीके से पूरे देश भर में पेट्रॉल और डीजल की किमुतों में उशाल हुआ है और लोग इसको लेकर के काफी त्राहिमाम अपनी जिन्दगी जी रहे हैं कई जगों पे तो ऐसा देखा जा रहा है कि जो बाइक है या फिर कार है पेट्रॉल और डीजल की महंगाई को लेकर के वह खड़ी हो गई है लेकिन इन सबके वाउजुद एक बड़ी खबर है जो की पटना से निकल करके सामने आ रही है और यह खबर जो है कि यह है कि कुछ एलेक्ट्रिक बसों की सुरुवात हुई है और इसका सुवारंब जो है बिहार के सुशाषन बाबू जो है सीएम नितिस कुमार इनके द्वारा हरी जहंडी दिखा करके तकरीबन 82 एलेक्ट्रिक बसों की सेवा की सुरुवात की गई है और यह जो एलेक्ट्रिक बसे है यह पट्ना से गया भी जाएंगी इसका परिचालन सुरु कर दिया गया है और पट्ना से राजगीर भी जाएंगी और साथ ही साथ आपको बताते चले कि पट्ना के जो सहरी इलाके हैं उन सहरी इलाकों में भी इन बसों का परिचालन होगा और आज इस electric bus का जब सुभरम हुआ तो नितिस कुमार बिहार के जो मुख्य मंत्री है इनके साथ तमाम एंडिये के मंत्री और विधाय गंड भी मौजुद थे नितिस कुमार आज सुरुवात करने के बाद इस electric bus से बैठ करके और विधान सवा पहुँचे जहां पे इनके पहुँचने के बाद सदन की आज की करवाई शुरू है तो आपको बताते चले कि जिस तरीके से पुरे देश भर में पेट्रॉल की किमतों में लगातार उच्छाल हो रही है डीजल की किमतों में उच्छाल हो रही है कहीं न कहीं आम जन जीवन तो पुरी तरीके से परभावित हो ही रहा है जिस तरीके से जो महंगाई है महंगाई रुखने का नाम नहीं ले रही है लोग जो है अपनी बातों को कह रहे हैं लेकिन सरकार के कानों तक नहीं पहुँच पा रही है या सरकार सुन करके उसे अंदे ही कर दे रही है जिसको ले करके लगातार हम आपको बताते चले कि कई बार जना क्रोस भी देखा गया लोगों में कई बार लोग जो है परधान मंत्री नरेंद्र मोदी का पुतला भी फुके लेकिन इससे कहीं भी कुछ असर सरकार के उपर दिखाई नहीं दे रहा है हलाकि हम दो तिन दिनों पहले की भी अगर बात कर लें तो आर्बी आई ने भी एक प्रेस्वार्ता करिया कहा था कि टेक्स की जो टेक्स है उसे घटा दी जाए और टेक् की जो कीमत है उसमें कमी आएगी लेकिन आर्बी आई की भी बातों पर अभी तक केंद्र सरकार ने कुछ अहम फैसला नहीं लिया जिसके वजह से लोगों को अभिया नहीं समझ में आराए कि आखिरकार सरकार क्या चाहती है जिस तरीके से बिहार में 82 अलेक्टिक बसों की सुरुवात की गई है जो की इलेक्टिक बस है और वो पटना से राजगीर भी जाएगी गया भी जाएगी उसके बाद से यो पटना का जो इलाका है सहरी इलाका वहाँ भी परिचालन उनका होगा और इस अलक्रिक बस से नितिस कुमार बिहार के जो CM है वो सदन भी पहुचे और ऐसा लग रहा है कि इस इलक्रिक बस की सुरुवात इसलिए की गई है नितिस कुमार को भी अलग रहा है कि कहीं ना कहीं जिस तरीके से पेटॉल और डिजलो की किमतों में जो उशाल हो रहे हैं दिन प्रते दिन उससे जनता कहीं न कहीं आक्रोशित है और इसी को लेकर के भले ही आज वो NDA में है बीजेपी से जेडिव का गड़बंदन है इसको लेकर के वह नहीं कहीं कुछ बोल रहा है लेकिन कहीं कहीं मीडिया के सवाल पर मुख्यमंतर का कारण भी है क्योंकि आज बीजेपी और जेडिव की गड़बंदन की सरकार है और ऐसे में बिहार के सीएम नितिसकुमार है कहीं न कहीं बीजेपी की बोदौलर थी आज वो मुख्यमंतरियां उनको ऐसा लगता है कि अगर हमारी जुबान फिसली तो फिर हमारी कूरसी भ बसे हैं जो इलेक्ट्रिक जो बसे शुरुवात की गई है और विद्हान सबाबें जैसे हैं नितिसकुमार आज पहुँचे तो कई लोग देखकर के शौक भी गए और वाकई में जिस तरीके से जो बस बनाए गया है बहुत ही खुबसुरत बनाए गया है अंदर में बहु लेकिन सवाल है कि क्या एलेक्ट्रिक बस तीन सो पैंसटों दिन चल पाएंगी आखिर वो चार्ज कैसे होंगी क्या चार्जिंग पॉइंट कुछ जगों पे बनाए गया है ऐसा अगर पेट्रोल और डीजल से अगर चलने वाली जो गाडिया है वो तो जाहिर तोर पेट्र पेट्रोल नहीं है तो पेट्रोल लिया जा सकता है पेट्रोल टैंक टंकी से जाकर के पेट्रोल पंप से जाकर के लेकिन अगर इसकी चार्जिंग समाप्त होती है तो चार्ज कहां होगा तो ऐसा लग रहा है कि कुछ पॉइंट बनी होंगी लेकिन अभी तक इस तरह की बसों की जो शुरुवात की गई यह पेट्रॉल और डीजल की महागाई को ले करके तो यह सक्सेस्फुल हो सकता है और अगर चार्जिंग कॉइट अगर समय पर ना बन पाये और ना हो पाये तो यह तरही तो कहीं ना कहीं बिहार के सिएम को इस पर बहुत अच्छे तरीके से से एक टीम बना करके काम करना होगा हलाकि सुरुवात बहुत अच्छा है इसके लिए हम भी इनको शुब कामनाय देते हैं कि पेट्रॉल और डीजल की जिस तरीके से जो कीमत बढ़ी हुई है और जिस तरीके से जो किराया बढ़ा हुआ है आम लोगों पर कहीं न कहीं इसका गोज बढ़ता जा रहा है तो एलक्ट्रिक बस आने के बाद से किराया भी कुछ कम होगा और लोगों को जो है रहत भी मिलेगी इस महांगाई को ले करके तो एक अच्छी सुरुवात बिहार से की गई है जो कि इलक्ट्रिक बस की सुरुवात हुई है इसका सुबारंब सी बिहार के जो सीम है मुख मंतरी हितिस कुमार ने हरी जंडी दिखा करकी गिया और उसके बाद इसी बस में इलक्ट्रिक बस में सवार हो करके वो आज बिधान सब्ब में पहुँचे उसके बाद से सदन की करवाई जो है वो सुरु की गई तो इसी तरीके से लगातार हम आप दोनों मिल करके और सीवान शपरा गोपाल गंज इसके आस पास के जो भी जिलह या फिर पूरे बिहार को एक उचाईयों तक ले जाने का काम करते रहें धन्यवाद चले आईए सिवान शहर इस्तित दिएवी कॉलेज मोड के निकट महाकाल कम्प्यूटर्स में नमांकन प्रकिरिया जारी है अधिक जानकारी के लिए कॉल करें 7.009.75.883 पर मैं नहीं मेरा काम बोलता है Commerce by Vishal Sir 12th का New Best Start and Become का New Best Start जो स्टूरेंट 11th नहीं पढ़े है या कमजोर है तो उन्हें Commerce के Basic पढ़ाकर 12th का सिलेबस स्टार्ट किया जाएगा यहाँ पर Accountancy, Economics, Business Studies, EPS चारो विसे की समय से सिलेबस पूरी कराई जाएगी सिवान की एक मात्रहसी संस था जहां Listen by Listen Objective Notes तिया जाएगा Weekly Taste की है विवस्था, एक Listen के पूरा होने पर Taste की है विवस्था, संडे को Extra Class Age, कमजोर स्टूरेंट के लिए Special Classes की विवस्था पता, रामराज जमोर, हनुमान चाय दुकान के पास सिवान मोबाइल नंबर 970-8941038 अगर आप चाहते हैं अपने बच्चों का सर्वांगर विकास, तो उनका नामांगकन कराएए सुफिया पाब्लिक स्कूल में, Affiliated to CVSC New Delhi 10 प्लस 2 तक, कम खर्च में वर्ल्ड क्लास एजुकेशन, अधिक जानकारी के लिए कॉल करें अभूशन की दुनिया में एक विश्वशनी है नाम, New भारती अलंकार ज्वेलर्स हॉलमार्क जेवर के विक्रेता, सुनार टोली चौक सांती वट वरिक्ष के ठीक सामने सिवान हमारे यहां आकरसक एवं सुद्ध हॉलमार्क जेवरों की उचित मुल्ले पर खर्दारी करें वेभार व विश्वास हमारी पहचान, नियो भारती अलंकार ज्वेलर्स सुनार टोली चौक सांती वर्ट वरिक्ष के सामने सिवान मोबाइल नंबर 9631402553 द्रिस्टी IAS, Exclusive Coaching for UPSC, BPSC, SSA, Railway, Daruga, Constable and Other Competitive Exams अन्ड डिरेक्टर आ, A.K. Singh, M.A. UGC. Net with History, मोबाइल नंबर 8294091548 and 9798001176 एड्रेस इस, रामराज मोड, हन्मान चाय के दुकान के पास, Sivan RM Public School, Affiliated to CBSC New Delhi, Admission Open for Class Nursery to 9th, Season 2021-22 इस्लामी अनगर मोड, Lakshmipore, Sivan वेल-Qualified Teacher, Digital Smart Classes, Indoor-Outdoor Games, Advanced Science and Math Lab AC Computer Lab & Library, Under CCTV, Surveillance 24 x 7 hours Contact No. 9199931333 Next, 7870868765 Bajpan Play School, Classes, PZ2 Standard 2nd Fully AC Classroom, Will Manage Transport System with GPS Tracker in Each Vehicle बच्चों को स्पीको पेन से सिक्षा देने की भी सुविधा Hurry Up! Admission is going on Bajpan Play School, Station Road, Near 61 Taxi Stand, Sivan Help Line No. 993181-4831 and 8969727300 संगमित्रा पब्लिक स्कूल, F882-CVACF-2112 कनिस्क बिहार, मैरवा रोड, Sivan 7921-22 में, नरसरी से 9th and 11th के लिए नामांकन प्रारम विद्याले कैंपस में ही छात्रवास की सुविधा साथ ही हॉस्टल में निस्वल कोचिंग क्लास एक मात्र ऐसा विद्याले जहां बच्चों के लिए स्विमिंग पूल की सुविधा आप अपने बच्चों का उज्जल भविस से बनाना चाहते हैं तो आज ही नामांकन कराएं संगमित्रा पब्लिक स्कूल कनिस्क बहार, महिरबा रोट, सिवान, प्रचार्या, नवोधिता गोष, च्वेर्मैन मनेश प्रसाथ से हेल्फ लाइन नंबर 9899701920 9939422718 8002500381 लाइटिंग के दुनिया में धमाल मजाने आ गया है अब तक का सबसे सूपर इस्क्लूसिब सोरूम इंडियन लाइट हाउस, स्टीशन मोर सिवान, जहां आपको मिलेंगे गैनिट कंपनी सोलर स्ट्रीट लाइट, सर्फिस लाइट, ट्रैक लाइट, लाइनर लाइट, पैनल लाइट, कॉब लाइट, फ्लरड लाइट, प्रोफाइल लाइट सोलर स्ट्रीट लाइट बिलकुल ओचित मुल्ले पर मिलता है मकान हो या दुकान अगर खुबसूरत लाइटों से सजाना है तो आज ही चले इंडियन लाइट हाउस स्टीशन मोर सिवान प्रोप्राइटर फिरोज खान कॉंटेक्ट नमबर 72569-63795 अग पेट्रॉल डालने का टेंशन खात्म क्योंकि अब आपके शहर सिवान में नेशनल मोटर लेकर आ गया है एमो कंपनी का इलेक्ट्रिक स्कूटी जो एक बार चार्जिंग के बाद 100 किलोमीटर तक का कराएगा सफर आसान किस्तों पर बेउपलब्द एमो लेकर आया है जॉंटी इंस्पाइरल फेस्टी और स्पाइन चार अलग-अलग मॉडलों में नई तकनीक और काफी मजबूती के साथ बैक्टरी से चलने वाली स्कूटी प्रखन अस्तर पर सभी डिलर्शिप के लिए संपर्क करे नो रिजिस्टेशन, नो लाइसेंस तो एस महंगाई के दौर पे एमो की स्कूटी आज ही खड़ी दे नाशनल मोटर बच्पन प्ले स्कूल के सामने शिस्वन धाला सिबान संपर्क करे 7050050508, 7783069423 इमानुवल मिशन हाय स्कूल, कॉंटेक्ट नमबर 7070640653 and 771-778-6686 and एमानुवल कॉंवल कॉंवल कॉंट स्कूल, कॉंट नमबर 890-9836-936 and 993-440-7656 the trusted name for quality education since 1986 admission open up to standard 8 50% off on admission till 31st March hurry up, Emanuel Mission High School and Emanuel Convent School, Siwan